हेलो दोस्त, कई सारे लोग मैं मुझे ही कहते थे कि आप रेलवे के चमचा हो, रेलवे की बुराई नहीं करते। मुझे भी लगता था ऐसे लोग क्यों बोलते हैं, क्योंकि उनको चाहिए अपनी मतलब की बातें, उनको अपने बेनिफिट हो रहा है, भाड़ में जान जनता, उनसे कोई लेना देना नहीं है। आज भी कुछ टेलीग्राम पे ऐसे ही चल रहा है कुछ डिटेल, तो मैं थोड़ा सा अभी टेलीग्राम थोड़ा खोल के अपना दिखाऊं थोड़ा क्या चल रहा है यहाँ पे। तो देखिए, सबसे पहले देखिए यहाँ पे देखेंगे अनरिजर्व, नाम भी हाइड कर रहते हैं और देखिएगा डिटेल, झोला छाप यूट्यूबर। अब पता नहीं कितने पढ़े लिखे लोग हैं, ज़िंदगी भर तो पेपर देखते आए हैं पेपर कटिंग का, और पहले से देखिए, पहले से ही देखेंगे अनरिजर्व वाला को बस देख रहा हूँ, ये देख रहा है 2018 का आंख उठा के देख लो क्या होगा, तुम्हारे बोलना से घंटा फर्क पड़ता है। तो रेलवे के चेयरमैन के बोलने से फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? कैट कोर्ट केस का बोलने से फैसला पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? हाँ, फैसला तुम्हारे लिए तो पड़ेगा, किसके लिए? जब पेपर कटिंग में छपा हुआ होगा कहीं और पेपर कटिंग के भक्त हो गए तब तो पता ही नहीं चलेगा कि सही चीज़ें है क्या। तो बहुत सारे लोगों को कमेंट आएगा, लेकिन मैं टेक्निकली बोलता हूँ, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ हर कैंडिडेट को अधिकार है अपना बात रखने का, लेकिन इस तरीके से नहीं जिस तरीके से लोग रखते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि उन्होंने पीएचडी कर रखा है, बस गलती से ग्रुप डी की जॉब लेवल वन और कह सकते हैं सफाई, क्लीनिंग, प्यून या असिस्टेंट या टेक्निकल ग्रुप डी नहीं कहें तो लेवल वन, लेवल वन नहीं कहें तो ग्रुप सी की पोस्ट पे अप्लाई किए हैं। तो देखिए, जॉब अप्लाई करना सबको अपना अधिकार है, वो अपने हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कम से कम भाषा की संयम रहनी चाहिए किसी भी कैंडिडेट के लिए। मैं बोल रहा हूँ, कुछ लोग तो शेयर ही कर रहे हैं कि पिछली बार का ये वैकेंसी देख लो, पिछली बार एक अप्लीकेंट ने पैनल घटते घटते यूआर का बता रहे हैं। देखिए सही बात है, बताना भी सही है कि छिहत्तर यूआर का पहले घट गया था, छिहत्तर से कहाँ का ये बात हो रहा है देख लीजिए, अपने आप देख लीजिएगा, कोई अंतर ही नहीं पड़ेगा। छिहत्तर से कहाँ तक चला गया, यहाँ तक तेरहवें डीबी तक इकहत्तर चला गया यूआर का, यानी पाँच नंबर कम हो गया। किसी के चैनल से दिए होंगे मुझे पता है। और जब ओबीसी की बारी आई, यहाँ पे देख लीजिएगा एनसीएल वाले का, तो इनका तिहत्तर से कट ऑफ जाके मुश्किल से इकहत्तर हुआ, दो नंबर कम हुआ। ये कैसे हुआ था पता है? जो थंबनेल आप देख रहे हैं, थंबनेल को आप समझते हैं, सत्तर साल से ठगा जा रहा है, उसका अंत कब क्या होगा। OBC, SC, ST और अब EWS भी आ गया है। हालांकि EWS जनरल से ही आया है, लेकिन मैं ये गवर्नमेंट की प्रावधान है कि EWS भी आया है। अगर शिफ्टिंग नहीं हुआ तो E W भी, EWS भी सफ़र करेगा। होगा आप शिफ्टिंग या नहीं होगा? तो हम देखिए, हम तो पेपर कटिंग आपको दिखा नहीं सकते, पिछली वैकेंसी में क्या हुआ है उसके बाद अगर 20 कोरिजेंडम हो गया है उसको किसी को पता नहीं है, लेकिन जो रेलवे ने बोला है, रेलवे के चेयरमैन ने बोला है, उसको तो आप मानेंगे और हमें भी मानना पड़ेगा और उसी से समझना पड़ेगा। हालांकि मैं शुरू से कहते आ रहा हूँ कि रेलवे को समझना जितना मुश्किल है उतना किसी को नहीं, यानी रेलवे जहाँ से सोचना ख़त्म कर देती है, हमारी सोच ख़त्म हो जाती है, वहाँ से रेलवे शुरू करता है सोचना। सीधी बात बोलिए, यानी उनके कंसेप्ट आपको पकड़ में नहीं आएगा, लेकिन टेक्निकलिटी अभी देखें तो ये एक तरीके से गलत है और डाटा गलत है। यहाँ पे हमने ई डब्ल्यू कई सारे हुबली का आज वीडियो बनाया, उसके पहले मैंने हमने आपके साथ कई सारे आर आर बी सी का शेयर किया है, ए सी आर का शेयर किया, ई आर का शेयर किया। तो लोगों का वही कहना है अपनी दर्द। तो मैं चाहता हूँ कि हर कैंडिडेट को वैकेंसी मिले और मिलना भी चाहिए, और उसका कारण क्या है कि वैकेंसी इंक्रीज हो, नहीं तो जो रूल है उसी पे बात करेंगे। तो पंद्रह तीन बाईस से एक डेट देख लीजिएगा, हमने ये लेटर छापे हैं, ध्यान से देखिएगा। भारत सरकार, government of India, ministry of railway, railway board है। उसके बाद रेलवे बोर्ड के बाद यहाँ पे देखिए क्या हुआ था। हुआ क्या था कि कोर्ट ऑर्डर दिया था कि आपके असिस्टेंट लोको पायलट के रिगार्डिंग replacement panel में कुछ गड़बड़ियाँ की जा रही है और ये पहले भी होते आया है, उसको सुधार करने के लिए। इसके लिए कोर्ट कोर्ट ने जो कहा था स्पीकिंग ऑर्डर पास करके, उसमें दो चीज़ें कहा था और दोनों चीज़ें के लिए रेलवे ने मान लिया था और सभी रेलवे को बोल दिया था कि जो कोर्ट का है सारे रेलवे इसको कॉपी को फॉलो करे, further action submitting of speaking order का। हालांकि कई जगह हुआ, कई जगह नहीं हुआ और कई जगह लोग वही जो मैं कह रहा हूँ ठगे गए, यानी जिसको अधिकार मिलना चाहिए था उसे नहीं मिला, जिसको मिलना न चाहिए। और वही एग्जाम्पल है कि छिहत्तर से कटअप घट के इकहत्तर हो गया और ओबीसी का तिहत्तर से घट के इकहत्तर भी नहीं हुआ। इसका एक रीज़न ये भी है, हालांकि दूसरा रीज़न और भी है कि ओबीसी में बहुत सारे कैंडिडेट हैं। जैसे यूआर में जाइएगा तो मैं तो यहाँ पे दिखा दूँ आपको कि यूआर में मात्र अब कितने तीन सौ अठारह कैंडिडेट बचे हुए हैं यूआर का, ओबीसी में पैंतालीस सौ इकसठ कैंडिडेट हैं। तो ये सब तो अंतर पड़ेगा ना, ये सारे कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हैं, जहाँ पे वो कैंडिडेट तो जिसमें ज़्यादा है उसका तो असर रहेगा ही, क्योंकि पोस्ट तो कम ही होगा। यहाँ यूआर में चालीस परसेंट है, यहाँ आपका पंद्रह परसेंट है, यहाँ साढ़े सात, यहाँ पे सत्ताईस, ओबीसी में साढ़े सत्ताईस और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में दस परसेंट है। तो दस परसेंट और ये सब मिला के साठ परसेंट है, यूआर अकेला चालीस परसेंट है। और कोई यूआर में बेईमानी कर ले और सीधा सीधा यूआर में ये तीन सौ अठारह लोगों को ही पोस्ट दे दे तो ये कटअप कम होना लाजमी बात है, एकदम बिल्कुल जीरो पे नीचे आ जाएगी, यानी कोई लोग और नहीं बचेंगे। और ये तो हम पहले से भी कह रहे हैं, लेकिन अगर टेक्निकली देखें कोर्ट ने क्या कहा था उसको पढ़िए, हम नहीं कह रहे हैं। देखिएगा नाम देखिएगा, राजीव गांधी जी हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, ग्रुप सी पोस्ट वाले नहीं है, ग्रुप ए वाले हैं, और ग्रुप ए भी टॉपर क्लास मैनेजमेंट होते हैं। डायरेक्टर तो आप समझ ही रहे हैं। उसके बाद आप rrb समझ ही लेते हैं, एस्टीमेट आप समझते ही है, रेलवे बोर्ड है। तो चलिए इन ऑर्डर को स्पीकिंग ऑर्डर के तीन पेज दिया हुआ है, तीनों पेज को आप ध्यान से पढ़िएगा। अखिलेश आनंद जी थे, इन्होंने कहा था कि अप्लाइड कैंडिडेट किए हैं, इन्होंने अनरिजर्व कम्युनिटी से अप्लाई किया था। इनका था कि the candidate represent there dated पंद्रह बारह इक्कीस rrb Secunderabad है। Category wise shifting rule why giving a replacement panel. तो हम सेकंड डीबी की बात करते हैं, एलपी आपके ग्रुप डी या एन लेवल वन पोस्ट के लिए, और वैसे ही ntpc की बात करते हैं, वहाँ भी ये replacement पैनल जैसा होगा। पिछली बार replacement पैनल की बात इसलिए होती थी कि यहाँ पे 1.5 यानी एक डेढ़ गुना कैंडिडेट गए थे, यानी पॉइंट पचास परसेंट कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में थे, जिसलिए replacement पैनल या कह सकते हैं स्टैंड बाई का पैनल वगैरह वगैरह करके बहुत लंबा प्रोसेस चला था। ऐसे ही ग्रुप डी में चला था। तो इनका कहना था कि UR में दिया जा रहा है replacement पैनल में, और दूसरा कह रहा इनका कहना था कि सिकंदराबाद में दिया जा रहा है, सिलीगुड़ी तो नहीं दे रहा है, इलाहाबाद, मुंबई, गुवाहाटी, कोलकाता, चेन्नई, रांची, भोपाल, मालदा और तिरुवनंतपुरम नहीं दे रहा है। यानी इसी को हम बोल रहे हैं ठगी। यानी ठगी क्या है कि बाकी जगह नहीं दे रहे हैं, सिकंदराबाद क्यों दे रहा है। तो यही चीज़ मैंने बोला था कि जो टेक्निकली ज्ञान है, जिस आरआरसी में सही लोग काम कर रहे हैं वो तो तरीके से देंगे रूल के हिसाब से, लेकिन जो अगर कहते हैं कि अपने मन से देना है तो वो शिफ्टिंग नहीं करते हैं, सिंपल सी बात था। उसके बाद आगे आया कि इसमें मेरिट जो बना उसमें स्टैंड बाई कैंडिडेट को UR में नहीं लिया जाए। That is RRB Secunderabad consider the merit of the candidate who है who were in the standby list and that is no justification to quick to person belonging to reserve category. Reserve category उस समय OBC, SC, ST था, EWS उस समय नहीं था, EWS 2019 में आए हैं। Fill up of UR vacancy जो पहले अर्लियर पैनल में शामिल हो गए हैं। यही बात तो हो रहा है अभी भी कि फर्स्ट डीबी में जो कैंडिडेट OBC में सेलेक्टेड हो गए हैं वो UR में नहीं जाने चाहिए। इससे परफेक्ट एग्जाम्पल आपको कहीं नहीं मिलने वाला। अभी इस परफेक्ट एग्जाम्पलेशन की पॉलिसी के रिगार्डिंग रेलवे ने बोला कि रेलवे की तरफ से हमने रिप्रेजेंटेटिव दिया, सारा चीज़ दिया, रिप्रेजेंटेटिव देने के बाद ये सारा चीज़ काम हुआ। उसके बाद तीन चार लाइन की गाइडलाइन जारी की गई। उस गाइडलाइन के लिए लिखा कि फर्दर अगर कोई होता है तो उसको क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, ये पॉइंट नंबर छः में है। हम प्रोसीजर की ही केवल बात कर रहे हैं कि rrb, देखिए फर्दर यहाँ पे आप पढ़िएगा, further RRB Secunderabad by using the original panel of इतना डेटेड इतने clearly indicate to procedure to adaptive while submitting the future panel in following manner. इन्होंने जब पैनल पहली बार बनाया था तभी बताया था कि ये ये चीज़ होगा, क्या चीज़ होगा। इसके लिए तीन चीज़ें था। पहला था कि community breakup the candidate empanelled is provisional.
And likely to be change giving the left over is panel. Panel के बाद जब भी कोई छोड़ जाएगा पैनल में से तो उसके बाद फिर उसको रिवाइज करके उसको सही से किया जाएगा। और सिकंदराबाद ने कैंडिडेट की मेरिट वाइज पैनल जारी किया था, जिसमें मेरिट से आगे पीछे किया था। फिर कह रहा है for example a candidate empanelled now under the OBC quota may be considered under UR quota in future while giving supplementary replacement panel because in fact of the death candidate above the merit selected in UR quota may be not reported for appointment. यानी पहले से जो UR में कोई है वो रिपोर्ट नहीं किया तो OBC वाला को हम UR में कंसीडर करेंगे। Hence subjected to OBC candidate then will be considered to under UR quota and according accordingly release OBC vacancy will be filled to available OBC merit candidate but no not as a UR merit period. यानी OBC में जो कैंडिडेट हैं वो UR में चला जाएगा तो OBC वाले जो पोस्ट खाली होगी वो किससे भरा जाएगा, OBC से भरा जाएगा। उसी तरह SC का रहेगा तो SC का, ST का रहेगा तो ST का, और अभी EWS भी आ जाएंगे तो EWS का, जिसके कारण से UR का कटअप हमेशा ज़्यादा रहेगा। अब टेलीग्राम में देख रहे होंगे वो चीज़ें नहीं हुई है, वो चीज़ आप समझिएगा, मैं बात करूंगा फिर उसके। उसके बाद भाई कह रहा है कि base of the file position is submitted, I have come is a conclusion to do due to the merit based shifting is of reverse category candidate to UR, a resultant to cyclic of vacancy as created in those reserve category which had be filled by the OBC, SC, ST standby candidate. Hence, action of the RRB Secunderabad is a base is a rule of reservation. No irregularity in the process and empanelment has been done by RRB Secunderabad with regard the replacement panel of the LP issue letter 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 इतना। यानी सिकंदराबाद ने सही किया और सिकंदराबाद को ही गलत बताया गया, यहाँ पे ये क्लियर होता है। यानी इन्होंने जो पैनल जारी किया था वो बिल्कुल सही था, उन्होंने UR में शिफ्टिंग किया, बहुत सही है, बहुत सारे RRC ने नहीं किए और RRC ने क्या फेवर किया कि बाकी के लिए किया। उसके बाद अब यहाँ डिस्पोज से पहले इन्होंने लिखा है I have also observe that the RRB court RRB as a cottage is application their representative is not following laid down the procedure. किसके किसके बारे में बात कर रहा है, तो यहाँ RRB के बारे में बात कर रहा है। वो RRB आप यहाँ पे देख लीजिएगा, मुंबई, इलाहाबाद, गुवाहाटी, सिलीगुड़ी, कोलकाता, चेन्नई, रांची, भोपाल, मालदा एंड तिरुवनंतपुरम। यानी मुंबई RRB मुंबई में दोनों WR और CR कोई नहीं फॉलो कर रहा था, उनको भी ये सजेशन दिया जाता है कि ले कि instruction are being be issued to directing them is a follow existing instruction of the subject. I am therefore the constrained to conclude the submission of the applicant brought out the representation that इतना in the baseless and not supporting to existing policy or reservation to procedure being following as a RRB Secunderabad is as per a rule. अब किसकी गलती है भाई, या तो कैट की गलती है या रेलवे बोर्ड की गलती है या इस वाले यूट्यूबर की जिसकी बात कर रहे हैं आप। कहाँ गया जी ये यूट्यूबर तो है ही नहीं है इधर, आपके लिए ही तो दिखाना है। ये वाले कहाँ गए जी, ये झोला छाप यूट्यूबर कौन, Railway Life, इसकी गलती है। कोई बात नहीं करते हैं, हमें तो टेक्निकल करना है, पेपर बात पे बा, पेपर कटिंग पे तो बात ही नहीं करना। और कोशिश करना है हर कैंडिडेट के साथ कि किसी कैंडिडेट चाहे UR की हो, UR तो बहुत बड़ी ब्रॉड कैटेगरी है, हर कैंडिडेट UR में आ सकते हैं, नहीं जनरल की कोई इशू हो, ना OBC की हो, ना SC की हो, ना ST की हो, ना आपकी EWS को हो, बिना डिटेल बिना डरे टेक्निकली बात आपको करना है कि सभी का किसी जितना रूल है उसके हिसाब से सही मिले। Thank you, धन्यवाद।